Hi guys, most welcome to all of you. Guys, यहाँ पे मैंने आपके लिए आपका एग्ज़ाम्स बहुत ही करीब आ रहा है, जस्ट उसके लिए कुछ दिन बाकी हैं। तो यहाँ पे मैंने आपके एग्ज़ाम्स के लिए प्री के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है रिपोर्ट्स, इसके बाद मैं आपको इंडेक्स के ऊपर भी और बहुत सारे ऐसे थीम्स के ऊपर, मोटो के ऊपर अलग-अलग वीडियोस बना के दूंगा। बट ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि आपके एग्ज़ाम्स में प्री के जो एग्ज़ाम्स में पेपर वन में दो से तीन क्वेश्चन रिपोर्ट के ऊपर आते हैं। आपको पता होगा, अगर आपको नहीं पता होगा तो प्लीज़ आप पिछले साल के दो तीन साल के क्वेश्चन पेपर प्लीज़ आप रेफ़र करो, क्योंकि यूपीएससी के एग्ज़ाम्स के लिए क्वेश्चन पेपर रेफ़र करना बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे आपको सब के सब 2019 और 2020 में जो भी रिपोर्ट्स आपके एग्ज़ाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, इससे ज़्यादा कोई भी आपको रिपोर्ट्स पढ़ना नहीं है। ये जितने भी 45 रिपोर्ट्स हैं उसके अंदर से भी आपको 45 में से ही कुछ गिने चुने रिपोर्ट्स पढ़ने हैं। बट आपके लिए मैंने सब कुछ बना दिया है क्योंकि UPSC exams जो है उसके लिए आपको 100% तैयार रहना चाहिए, आपका एक भी क्वेश्चन रॉन्ग नहीं होना चाहिए। बट जो आपके करंट अफेयर के जो टॉपिक्स है, जैसे कि ऑयल से रिलेटेड टॉपिक है, ऐसे कुछ भी जो टॉपिक्स है, जो ड्रग्स से रिलेटेड टॉपिक है, जैसे कि अभी अलग-अलग मेडिसिन के ऊपर कोरोना वायरस का टाइम चल रहा है, तो प्लीज़ आप उसके ऊपर थोड़ा सा ज़्यादा फोकस करना। वो आप अगर स्टडी कर रहे होंगे तो आपको खुद पता होगा। बस मैंने आपके लिए यहाँ पे ईजी क्या किया है, सब रिपोर्ट 2019 एंड 20 का एक साथ लेकर आ गया हूँ यहाँ पे। अगर आप यहाँ पे देखोगे तो मैंने यहाँ पे लिखा है name of the report and international organisation. अभी यहाँ पे आपको फर्स्ट रिपोर्ट दिखा और मैंने आपके लिए एक इजी टास्क क्या किया पता है, डब्लू वाले सब एक साथ लिख दिया हूँ और बाद में मैंने जी वाले, मोस्टली जी और डब्लू से ज़्यादा रिपोर्ट आते हैं क्योंकि वर्ल्ड रिपोर्ट है यहाँ पे। देन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट, तो इसे कौन रिलीज करता है, United Nation Conference on Trade and Development. Second जो हमारा रिपोर्ट है, जो सेकेंड वर्ल्ड सिटीज़ रिपोर्ट, उसे कौन रिलीज करता है, यूएन हैबिटाट। जो थर्ड है आपको दिखाई देगा, कौन सा है third, world wild life crime report. Crime report आप अच्छे से करके रखना, United Nation Office on Drugs and Crime. Fourth कौन सा है, वर्ल्ड ड्रग्स रिपोर्ट, उसका भी सेम है। बाद में फिफ्थ आपको दिखाई देगा वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक, यहाँ पे कौन इसे रिलीज करता है, International Energy Agency. Fifth six आपको दिखाई देगा वर्ल्ड ऑयल आउटलुक। आपको पता है कि ऑयल का जो डिस्प्यूट है बहुत ही ज़्यादा चल रहा है, रसिया और सऊदी अरेबिया के बीच में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम चल रहा है और ऑयल का जो प्राइस है बहुत ही ज़्यादा डाउन हो चुका है। आप ऑलरेडी स्टडी कर रहे होंगे तो आपको रीज़न पता होगा। देन ये वाला मेरे अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि आपको ये वाला जो है वर्ल्ड ऑयल आउटलुक है ये अच्छे से करके रखना है। फिर से आप देख लो इसे कौन रिलीज़ करता है, ओपेक। अगर आपको ओपेक प्लस के बारे में अगर कुछ नॉलेज है तो आप प्लीज़ कमेंट्स करके बताओ। नेक्स्ट है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट, इसे कौन रिलीज करता है, एच डी एस एन। बाद में वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स से जो रिलेटेड है। ऑलरेडी आपको पता है कि इंडिया की इकोनॉमिक, वर्ल्ड की इकोनॉमिक बहुत ही डाउन होती जा रही है। नेक्स्ट है वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी रिपोर्ट, इसे कौन रिलीज करता है, World Intellectual Property Organisation. Then next है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट आपको दिखाई देगा, इसे कौन रिलीज करता है, वर्ल्ड बैंक। नेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा है वर्ल्ड सोशल प्रोटेक्शन रिपोर्ट कौन रिलीज करता है, I L O. I L O के तीन रिपोर्ट है, मैंने लाइन से लिखे हैं, world employment and social outlook and world work report. तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा जो सोशल लाइफ से रिलेटेड है वो तीनों के तीनों जो लेबर्स है, देखो एम्प्लॉयमेंट लेबर से रिलेटेड है, वर्क जो है लेबर से रिलेटेड है एंड सोशल प्रोटेक्शन भी है लेबर से रिलेटेड है। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि ये जो तीनों हैं, ये तीनों यहाँ पे जो I L O का है वो तीनों इससे ही रिलेट करता है। मैं यहाँ पे आपको आगे मैं जाता हूँ 14 से, पर यहाँ पे मैं आपको थोड़ा सा ट्रिक भी बता देना चाहता हूँ। देखो सबके ट्रिक्स अलग-अलग होते हैं, जो मैंने याद करके रखा है, आपको जैसा भी आपको ट्रिक याद करके रखना है। जस्ट मैं यहाँ पे आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, यहाँ पे आपको मैं एक ट्रिक बता रहा हूँ। यहाँ पे पहले मैं लिख देता हूँ, जैसे यहाँ पे D H O D H O C I, dosa होता है, पर यहाँ पे स्पेलिंग में एस नहीं है, मैंने यहाँ पे ढोसी लिखा है, समझ में। ऐसे ही आपको याद करके रखना है। डी से, डी से क्या आएगा, यहाँ पे आपके मन में क्वेश्चन है, डी से क्या है, ड्रग्स। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा डी से क्या है, ड्रग्स। एस से क्या आएगा, हैप्पीनेस। एस से क्या आ जाएगा, हैप्पीनेस। ओ से क्या आ जाएगा, ऑयल। ओ से क्या आ जाएगा, ऑयल। सी से क्या आ जाएगा, सिटीज़। सी से सिटीज़। और आई से क्या आ जाएगा, नीचे इन्वेस्टमेंट ऊपर दिखाई दे रहा है। तो मैंने ऐसे बहुत ऐसे ही अलग-अलग आप ट्रिप लगा के आप याद कर सकते हो। अभी अगर आप देखोगे तो आपको याद हो गया रहेगा। ढोसी एक आप बस वर्ड याद कर लो। डी से क्या हो जाएगा, डी से आपको ड्रग्स या वर्ल्ड ड्रग्स रिपोर्ट, एस से हैप्पीनेस, ओ से ऑयल, बाद में सी से सिटीज़ और आई से इन्वेस्टमेंट। तो आप ऐसे अलग-अलग ट्रिक्स आप लगा के याद कर सकते हो। और भी अगर जो भी आपको ट्रिक्स चाहिए तो आप कमेंट्स करना, मैं और भी बताऊंगा। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो, आपको प्रॉब्लम ना हो, आपको सब चीज़ें एक साथ मिल जाए, इसलिए मैं ज़्यादा ट्रिक्स नहीं बताऊंगा, जस्ट आपको यहाँ पे दिखाई देगा। और एक और मैं आपको ट्रिक्स बता देना चाहता हूँ। नीचे है, जैसे मैंने नीचे का कैसे याद किया था, यहाँ पे शायद मैंने देसाई करके याद किया था, दे सा ई, यहाँ पे ऐसे मैंने याद किया था। डी से डेवलपमेंट, बाद में ई से इकोनॉमिक, बाद में एच से सोशल, बाद में ए से, हाँ ए यहाँ पे साइलेंट है, ए यहाँ पे साइलेंट है, और आई से मैंने कौन सा याद किया था, आई से हाँ इंटेलेक्चुअल। तो ऐसे मैंने याद किया था। और बाद में फिर ऐसे, आ, बाद में एक दो बचेंगे, वो एक दो आप याद कर लो। कुछ चीज़ें हैं जो आपको खुद से पता रहेगा, तो ऐसे आप करके पहले आपको पूरे रिपोर्ट्स के बारे में अगर पता रहेगा तो आप मेंस में जब आप आंसर राइटिंग करेंगे तो वहाँ पे भी आप अच्छे से लिख सकते हो, तो वहाँ पे भी आपके आंसर में कुछ अलग क्वालिटी दिखाई देगा जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। Then यहाँ पे मैं आगे आता हूँ। Then यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा world, world environment outlook. Environment का आपको आइडिया होगा कि इन्वायरमेंट के जितने भी रिपोर्ट्स होते हैं वो हमेशा यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंटल प्रोग्राम ही रिलीज करता है। नेक्स्ट आपको करप्शन, ये भी अच्छे से कर लेना। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है। नेक्स्ट है आपको दिखाई दे रहा होगा नेक्स्ट ग्लोबल एजुकेशन, यहाँ पे यूनेस्को, यूनेस्को का मैंने फुल फॉर्म नहीं लिखा है, जस्ट आपको अगर पता होगा तो प्लीज़ आप कमेंट्स करो। Then global report on traffic in person यहाँ पे भी दिया हुआ है। Then यहाँ पे ग्लोबल असेसमेंट रिपोर्ट, जो चीज़ें मैंने अगर यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं किया तो हो सकता है मैंने ऊपर दिया होगा। असेसमेंट का यहाँ पे दिया है United Nation Office for Disaster Risk Reduction, तो डिजास्टर ऑलरेडी आया हुआ है तो प्लीज़ इसको आप अच्छे से करना, मुझे ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। द ग्लोबल रिपोर्ट यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। नेक्स्ट आप देखोगे द ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट, ये अभी जस्ट आया था कुछ दिनों पहले। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के ऊपर तो बहुत ही क्वेश्चन आ चुके हैं एग्जाम में। Then global information and technology report W E F निकाला है। Then global financial stability report, इसे कौन रिलीज करता है? I I M F. I M F का फुल फॉर्म आपको पता होगा, ऊपर मैंने बताया। नेक्स्ट है global financial system report B I S. Bank का भी आपको पता होगा, बैंक से रिलेटेड क्या क्या इश्यूज हैं, तो प्लीज़ बैंक से आप याद कर लो, बैंक के भी हो सकता है एग्जाम में आए। देन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा 24 global money laundry report international, तो यहाँ पे F A T S financial action task force, इसका फुल फॉर्म है, मैंने बता दिया है। अगर आपको पता होगा उसके बारे में कुछ, उसने आ, पाकिस्तान को कौन से लिस्ट में रखा है, तो प्लीज़ आप कमेंट्स करके बताओ। Then next question number 25 है, अभी उसने रिसेंट में आ, आ, पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखा और ब्लैक लिस्ट में रखने वाले थे पर उन्होंने कैंसिल किया, तो उन्होंने ग्रे लिस्ट में रखा है। तो ये भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। नेक्स्ट आपको दिखाई देगा हंगर रिपोर्ट, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी ऑलरेडी कोरोना इशू चल रहा है तो ऑलरेडी ये प्रॉब्लम आ सकता है, तो ये भी आपको याद रखना। International food policy research institute. Global wage report ILO, हमने आईएलओ पढ़ा था, आईएलओ हमेशा वर्कर से रिपोर्ट रिलेटेड ही है, तो यहाँ पे देखो वेज है, वेजेस से रिलेटेड है। Innovation W I P O, then level and trend in child mortality report चाहिए, तो यहाँ पे क्या United Nation inter agency group चाहिए। तो आप सब जो जो सेम रिपोर्ट आ रहे हैं वो आप एक साथ लिखो, मैंने जैसे लेटर से लिखा है आप वैसे लिख सकते हो, क्योंकि ये मेरे हिसाब से मेंस के लिए भी अच्छे हो होंगे, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। देन आपको यहाँ पे नेक्स्ट दिखाई दे रहा होगा लेवल एंड ट्रेंड, बाद में एक्शन ऑन एयर क्वालिटी, बाद में फिर आपको राइज ऑफ इन्वायरमेंटल क्राइम, ये अच्छे से कर लेना। बाद में स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन, हाँ स्टेट ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन का याद रखना U N F P A है। बाद में industrial development report, the state of world children report, regular resources दिखाई दे रहा है ना आपको। बाद में report on counterfeiting and organised crime, इसे कौन रिलीज करता है? U N I C R I. Next है आपका travel and tourism report, competitive report, इसे कौन रिलीज करता है? W E F, world economic forum. Next है South East Asia energy outlook, इसे कौन रिलीज करता है? आई ई ए। नेक्स्ट है OPEC, OPEC monthly oil market report, मैंने बताया कि ओपेक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे कौन रिलीज करता है? ओपेक। नेक्स्ट आपको टेक्निकल कोऑपरेशन रिपोर्ट दिखाई दे रहा होगा, इसे कौन रिलीज करता है? International atomic energy agency. Next आपको दिखाई दे रहा होगा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी रिव्यू, इसे कौन रिलीज करता है? आई ए ई ए, वही सेम है जो ऊपर वाला है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा एशियन डेवलपमेंट आउटलुक, इसे कौन रिलीज करता है? A D B.
Energy report, living planet report. Next आपको यहाँ पे स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट दिखाई दे रहा होगा, इसको ये forest survey of India release करता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप अच्छे से इसको कर लेना, शायद इसके ऊपर क्वेश्चंस आया हुआ है एग्जाम में यूपीएससी में। नेक्स्ट आपको दिखाई दे रहा होगा जो लास्ट है सेफ्टी रिपोर्ट है, इसे कौन रिलीज करता है, ICAO, international civil aviation organisation. तो प्लीज़ जितने भी मैंने आपको रिपोर्ट्स बताए हैं उसे आप ट्रिक बाय ट्रिक, और इसे रटो मत, इसे बस रेगुलर मॉर्निंग में उठने के बाद वन टाइम इसे बस क्या करो आप, जब तक आपका प्री का एग्ज़ाम नहीं है आप इसे बस वन टाइम क्या करो, रिवाइज करते जाओ। रोज़ वन वन टाइम इसको रीड करो फाइव मिनट्स में, खाना खाते टाइम या जब भी आपको टाइम मिले उस टाइम पे बस इसको मोबाइल में ओपन रखो। अगर इसके पीडीएफ आपको चाहिए तो आप कमेंट्स करना, मैं इसके पीडीएफ भी आपको सेंड कर दूंगा जो भी अगर चाहिए। तो प्लीज़ आप बस इसे क्या करो, वन टाइम जस्ट इसे रिवाइज करो, क्योंकि इस समय आपके पास टाइम बहुत ही कम है। प्लीज़ आप स्टडी के ऊपर ध्यान दो। ओके।